शिव बाबा याद है ना?
ओम शांति 10 अप्रैल 2024 के ईश्वरीय महावाक्य। पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पॉइंट्स। बाबा ने कहा, स्वयं रचयिता तुम बच्चों को रचना के आदि मध्य अंत का ज्ञान दे रहे हैं तो तुम्हारी बुद्धि में यह नॉलेज फिरती रहनी चाहिए। बेहद के बाप से ही तुम्हें बेहद का वर्षा, अर्थात बैकुंठ की बादशाही मिलती है, लेकिन अनन्य बच्चे भी ऐसे बाप को भूल जाते हैं, क्योंकि बाप की याद है ही पारे मिसल। यहाँ तुम सत के संग में बैठे हो, परंतु माया घड़ी घड़ी तुम्हारी बुद्धि को भगा देती है। फिर बाबा कशिश भी करते हैं। अभी तुम बच्चे बाप की श्रीमत से माया पर विजय प्राप्त करते हो। फिर बाबा ने कहा, तुम सब पार्वतियां हो, बाप तुम्हें अभी भक्ति का फल देते हैं, अर्थात ज्ञान सुनाते हैं। तुम्हें कभी भी संसारी झरमुई झगमुई की बातें नहीं सुननी, लेकिन कई तो बहुत खुशी से ऐसी बातें सुनते सुनाते रहते हैं और बाप के महावाक्यों को भूल जाते हैं। जो अच्छे बच्चे होंगे वह तो अपनी सर्विस की ड्यूटी बजाकर फिर अपनी ही मस्ती में खोए रहेंगे। यह है भूतों की दुनिया। जैसे तुम्हारे अंदर माया की प्रवेशता हुई है, ऐसे बाप ने भी इनमें प्रवेशता की है। कोई तो फिर बाप की मत पर चलते हैं, कोई रावण की मत पर भी चलने वाले हैं। लास्ट में बाबा ने कहा, अब तुम आत्माएं श्रीमत पर सुधरती जा रही हो। सुधरते सुधरते जब पावन हो जाएंगे तो यह शरीर छोड़ देंगे, फिर तुमको सतोप्रधान कंचन काया मिलेगी। अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, बाप के पास तुम रिफ्रेश होने आते हो। यहाँ तुम्हें दुनियावी वाइब्रेशन से दूर सत का सच्चा संग मिलता है। प्रश्न, बाबा बच्चों की उन्नति के लिए सदा कौन सी एक राय देते हैं? उत्तर, मीठे बच्चे, कभी भी आपस में संसारी झरमुई झगमुई की बातें नहीं करो। कोई सुनाता है तो सुनी अनसुनी कर दो। अच्छे बच्चे अपने सर्विस की ड्यूटी पूरी कर बाबा की याद में मस्त रहते हैं। परंतु कई बच्चे फालतू व्यर्थ बातें बहुत खुशी से सुनते सुनाते हैं। इसमें बहुत समय बर्बाद जाता है, फिर उन्नति नहीं होती।
ओम शांति। डबल ओम शांति कहें तो भी राइट है। बच्चों को अर्थ तो समझा दिया है। मैं हूँ आत्मा शांत स्वरूप। जब मेरा धर्म है ही शांत तो फिर जंगलों आदि में भटकने से शांति नहीं मिल सकती है। बाप कहते हैं, मैं भी शांत स्वरूप हूँ। यह तो बहुत सहज है, परंतु माया की लड़ाई होने के कारण थोड़ी डिफिकल्टी होती है। यह सब बच्चे जानते हैं कि सिवाय बेहद के बाप के यह ज्ञान कोई दे न सके। ज्ञान सागर एक ही बाप है। देहधारियों को ज्ञान का सागर कभी नहीं कहा जा सकता। रचयिता ही रचना के आदि मध्य अंत का ज्ञान देते हैं। वह तुम बच्चों को मिल रहा है। कई अच्छे अनन्य बच्चे भी भूल जाते हैं, क्योंकि बाप की याद पारे मिसल है। स्कूल में तो जरूर नंबरवार होंगे ना। नंबर हमेशा स्कूल के गिने जाते हैं। सतयुग में कभी नंबर नहीं गिना जाता। यह स्कूल है, इसे समझने में भी बड़ी बुद्धि चाहिए। आधा कल्प होती है भक्ति, फिर भक्ति के बाद ज्ञान सागर आते हैं ज्ञान देने। भक्ति मार्ग वाले कब ज्ञान दे न सके, क्योंकि सब देहधारी हैं। ऐसे नहीं कहेंगे शिव बाबा भक्ति करते हैं, वह किसकी भक्ति करेंगे? एक ही बाप है जिसको देह नहीं है, वह किसकी भक्ति नहीं करते। बाकी जो देहधारी हैं वह सब भक्ति करते हैं, क्योंकि रचना है ना। रचयिता है एक बाप, बाकी इन आंखों से जो भी देखा जाता है, चित्र आदि, वह सब है रचना। यह बातें घड़ी घड़ी भूल जाती हैं। बाप समझाते हैं, तुमको बेहद का वर्षा बाप बिगर तो मिल न सके। बैकुंठ की बादशाही तो तुमको मिलती है। पांच हजार वर्ष पहले भारत में इन्हों का राज्य था। पच्चीस सौ वर्ष सूर्यवंशी चंद्रवंशियों की राजधानी चली। तुम बच्चे ही जानते हो, यह तो कल की बात है, सिवाय बाप के और कोई बता ना सके। पतित पावन वह बाप ही है। समझाने में भी बड़ी मेहनत लगती है। बाप खुद कहते हैं, कोटों में कोई समझेंगे। यह चक्र भी समझाया गया है। यह सारी दुनिया के लिए नॉलेज है। सीढ़ी भी बहुत अच्छी है, फिर भी कोई गुर्र गुर्र करते हैं। बाबा ने समझाया है, शादी के लिए हॉल बनाते हैं, उनको भी समझाकर दृष्टि दो।
आगे चलकर सबको यह बातें पसंद आएंगी। तुम बच्चों को समझाना है, बाबा तो किसके पास नहीं जाएंगे। भगवानुवाच जो पुजारी हैं उनको कभी पूज्य नहीं कह सकते। कलयुग में ऐसा भी कोई पवित्र हो ना सके। पूज्य देवी देवता धर्म की स्थापना भी सबसे ऊंचते ऊंच जो पूज्य हैं वही करते हैं। आधा कल्प है पूज्य, फिर आधा कल्प पुजारी होते हैं। इस बाबा ने ढेर गुरु किए। अभी समझते हैं गुरु करना तो भक्ति मार्ग था, अभी सतगुरु मिला है जो पूज्य बनाते हैं। सिर्फ एक को नहीं, सबको बनाते हैं। आत्माएं सबकी पूज्य सतो प्रधान बन जाती है। अब तो तमो प्रधान पुजारी हैं। यह पॉइंट्स समझने की हैं। बाबा कहते हैं कलयुग में एक भी पवित्र पूज्य नहीं हो सकता है, सब विकार से जन्म लेते हैं। रावण राज्य है। यह लक्ष्मी नारायण भी पुनर्जन्म लेते हैं, परंतु वह हैं पूज्य, क्योंकि वहां रावण ही नहीं। अक्षर कहते हैं, परंतु राम राज्य कब और रावण राज्य कब होता है यह कुछ भी पता नहीं है। इस समय देखो कितनी सभाएं हैं, फलानी सभा फलानी सभा, कहाँ से कुछ मिला तो एक को छोड़ दूसरे तरफ चले जाते हैं। तुम इस समय पारस बुद्धि बन रहे हो, फिर उसमें भी कोई बीस परसेंट बने हैं, कोई पचास परसेंट बने हैं। बाबा ने समझाया है यह राजधानी स्थापन हो रही है। अभी ऊपर से भी बची हुई आत्माएं आ रही हैं। सर्कस में कोई अच्छे अच्छे एक्टर्स भी होते हैं तो कोई हल्के भी होते हैं। यह है बेहद की बात। बच्चों को कितना अच्छी रीति समझाया जाता है। यहाँ तुम बच्चे आते हो रिफ्रेश होने के लिए, न कि हवा खाने के लिए। कोई पत्थर बुद्धि को ले आते हैं तो वह दुनियावी वाइब्रेशन में रहते हैं। अभी तुम बच्चे बाप की श्रीमत से माया पर विजय प्राप्त करते हो। माया घड़ी घड़ी तुम्हारी बुद्धि को भगा देती है।
यहाँ तो बाबा कशिश करते हैं।
बाबा कभी भी कोई उल्टी बात नहीं करेंगे। बाप तो सत्य है ना। तुम यहाँ सत्य के संग में बैठे हो, दूसरे सब असत संग में हैं। उनको सत्संग कहना भी बड़ी भूल है। तुम जानते हो सत्य एक ही बाप है। मनुष्य सत परमात्मा की पूजा करते हैं, लेकिन यह पता नहीं कि हम किसकी पूजा करते हैं, तो उनको कहेंगे अंधश्रद्धा। आगा खां के देखो कितने फॉलोअर्स हैं। वे जब कहाँ जाते हैं तो उनको बहुत भेंटा मिलता है।
हीरों में वज़न करते हैं, नहीं तो हीरों में वज़न कभी किया नहीं जा सकता। सतयुग में हीरे जवाहर तो तुम्हारे लिए जैसे पत्थर हैं, जो मकानों में लगाते हैं। यहाँ कोई ऐसा नहीं है जिसको हीरों का दान मिले। मनुष्यों के पास बहुत पैसे हैं, इसलिए दान करते हैं, परंतु वह दान पाप आत्माओं को करने के कारण देने वाले पर भी चढ़ता है। अजामिल जैसी पाप आत्माएँ बन पड़े हैं। यह भगवान बैठ समझाते हैं, न कि मनुष्य। इसलिए बाबा ने कहा था, तुम्हारे जो चित्र हैं, उन पर हमेशा लिखा हुआ हो, भगवानुवाच। हमेशा लिखो, त्रिमूर्ति शिव भगवानुवाच। सिर्फ़ भगवान कहने से भी मनुष्य मूंझेंगे। भगवान तो है निराकार, इसलिए त्रिमूर्ति ज़रूर लिखना है। उसमें सिर्फ़ शिव बाबा नहीं है, ब्रह्मा, विष्णु, शंकर तीनों ही नाम हैं। ब्रह्मा देवता नमः, फिर उनको गुरु भी कहते हैं, शिव शंकर एक कह देते हैं। अब शंकर कैसे ज्ञान देंगे? अमर कथा भी है, तुम सब पार्वतियाँ हो, बाप तुम सब बच्चों को आत्मा समझ ज्ञान देते हैं। भक्ति का फल भगवान ही देते हैं। एक शिव बाबा है, ईश्वर भगवान आदि भी नहीं। शिव बाबा अक्षर बहुत मीठा है। बाप खुद कहते हैं, मीठे बच्चों तो बाबा हुआ ना। बाप समझाते हैं, आत्माओं में ही संस्कार भरे जाते हैं। आत्मा निर्लेप नहीं है। आत्मा निर्लेप होती तो पतित क्यों बनती? ज़रूर लेप छेप लगता है, तब तो पतित बनती है। कहते भी हैं, भ्रष्टाचारी, देवताएँ हैं श्रेष्ठाचारी, उन्हों की महिमा गाते हैं। आप सर्वगुण संपन्न हो, हम नीच पापी हैं, इसलिए अपने को देवता कह नहीं सकते हैं। अब बाप बैठ मनुष्यों को देवता बनाते हैं। गुरु नानक के भी ग्रंथ में महिमा है। सिख लोग कहते हैं, सत श्री अकाल, जो अकाल मूर्त है, वही सच्चा सतगुरु है। तो उस एक को ही मानना चाहिए। कहते एक हैं, करते फिर दूसरा है, अर्थ कुछ भी जानते नहीं हैं। अब बाप जो सतगुरु है, अकाल है, वह खुद बैठ समझाते हैं। तुम्हारे में भी नंबरवार हैं, सम्मुख बैठे हैं तो भी कुछ समझते नहीं हैं। कई यहाँ से निकले और खलास। बाबा मना करते हैं, बच्चे कभी भी संसारी झरमुई झगमुई की बातें नहीं सुनो। कई तो बहुत खुशी से ऐसी बातें सुनते और सुनाते हैं, बाप के महावाक्य भूल जाते हैं।
वास्तव में जो अच्छे बच्चे हैं, वह अपनी सर्विस की ड्यूटी बजाकर फिर अपनी मस्ती में रहते हैं। बाबा ने समझाया है, श्री कृष्ण और क्रिश्चियन का बड़ा अच्छा संबंध है। श्री कृष्ण की राजाई होती है ना, लक्ष्मी नारायण बाद में नाम पड़ता है। बैकुंठ कहने से झट श्री कृष्ण याद आएगा, लक्ष्मी नारायण भी याद नहीं आते हैं, क्योंकि छोटा बच्चा श्री कृष्ण है। छोटा बच्चा पवित्र होता है। तुमने यह भी साक्षात्कार किया है, बच्चे कैसे जन्म लेते हैं। नर्स खड़ी रहती है, झट उठाया संभाला। बचपन, युवा, वृद्ध अलग अलग पार्ट बजता है। जो हुआ सो ड्रामा, उनमें कुछ भी संकल्प नहीं चलते। यह तो ड्रामा बना हुआ है ना। हमारा भी पार्ट बज रहा है ड्रामा के प्लान अनुसार। माया की भी प्रवेशता होती है और बाप की भी प्रवेशता होती है। कोई बाप की मत पर चलते हैं, कोई रावण की मत पर। रावण क्या चीज है, कभी देखा है क्या? सिर्फ चित्र देखते हो। शिव बाबा को तो फिर यह रूप है, रावण का क्या रूप है? पांच विकार रूपी भूत जब आकर प्रवेश करते हैं तब रावण कहा जाता है। यह है भूतों की दुनिया, असुरों की दुनिया। तुम जानते हो हमारी आत्मा अब सुधरती जा रही है। यहाँ तो शरीर भी आसुरी है, आत्मा सुधरते सुधरते पावन हो जाएगी। फिर यह खाल उतार देंगे, फिर तुमको सतोप्रधान खाल मिल जाएगी, कंचन काया मिलेगी। सो तब जब आत्मा भी कंचन हो, सोना कंचन हो, तो जेवर भी कंचन बनेगा। सोने में खाद भी डालते हैं। अब तुम बच्चों की बुद्धि में आदि मध्य अंत की नॉलेज चक्र लगाती रहती है। मनुष्य कुछ भी नहीं जानते हैं। कहते हैं ऋषि मुनि सब नेति नेति कर चले गए। हम कहते हैं इन लक्ष्मी नारायण से पूछो तो यह भी नेति नेति करेंगे, परंतु इनसे पूछा ही नहीं जाता है। पूछेंगे कौन? पूछा जाता है गुरु लोगों से। तुम उनसे यह प्रश्न पूछ सकते हो। तुम समझाने के लिए कितना माथा मारते हो, गला खराब हो जाता है। बाप तो बच्चों को ही सुनाएंगे ना, जिन्होंने समझा है। बाकी औरों के साथ फालतू थोड़े ही माथा लगाएंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
धारणा के लिए मुख्य सार। पहला पॉइंट, सर्विस की ड्यूटी पूरी कर फिर अपनी मस्ती में रहना है। व्यर्थ की बातें सुननी व सुनानी नहीं है। एक बाप के महावाक्य ही स्मृति में रखने हैं, उन्हें भूलना नहीं है। दूसरा, सदा खुशी में रहने के लिए रचता और रचना की नॉलेज बुद्धि में चक्र लगाती रहे, अर्थात उसका ही सिमरण होता रहे। किसी भी बात में संकल्प न चले, उसके लिए ड्रामा को अच्छी रीति समझकर पार्ट बजाना है। आज का वरदान, मैपन को बाबा में समा देने वाले निरंतर योगी सहज योगी भव। मैपन को बाबा में समा देने वाले निरंतर योगी सहज योगी भव। बाबा ने कहा, जिन बच्चों का बाप से हर श्वास में प्यार है, हर श्वास में बाबा बाबा है, उन्हें योग की मेहनत नहीं करनी पड़ती है। याद का प्रूफ है, कभी मुख से मैं शब्द नहीं निकल सकता, बाबा बाबा ही निकलेगा। मैंपन बाबा में समा जाए। बाबा बैकबोन है, बाबा ने कराया, बाबा सदा साथ है। तुम्हें साथ रहना, खाना, चलना, फिरना, यह इमर्ज रूप में स्मृति रहे, तब कहेंगे सहज योगी। स्लोगन, मैं मैं करना माना माया रूपी बिल्ली का आह्वान करना। बाबा बाबा कहो तो माया भाग जाएगी। मैं मैं करना माना माया रूपी बिल्ली का आह्वान करना। बाबा बाबा कहो तो माया भाग जाएगी। अच्छा।
ओम शांति। अब सुनते हैं आज की अव्यक्त मुरली। इसके लिए ऊपर दिए गए बॉक्स पर क्लिक करें।